अब यूपीएससी की तैयारी के लिए दिल्ली या इलाहाबाद आने की जरूरत नहीं है, क्योंकि Civilsdaily कराने जा रहा है आपकी प्रिपरेशन सीडी यूट्यूब क्लासेस के माध्यम से, जहां हम लेकर आ रहे हैं डेली बेसिस पर करंट अफेयर्स और स्टैटिक पोर्शन के टॉपिक्स, Prelims, मेंस और इंटरव्यू को मद्देनजर रखते हुए तमाम वीडियो लेक्चर्स और मेंटरशिप गाइडेंस, वो भी बिल्कुल निशुल्क। हम अपना टाइम इन्वेस्ट करते हैं ताकि आप अपना कीमती वक्त सही जगह, सही डायरेक्शन में इस्तेमाल करें। Press the bell icon and subscribe to our channel to follow hashtag CDrituals. नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं सिद्धार्थ, आपका मेंटोर, स्वागत करता हूं Civilsdaily के यूट्यूब क्लासेस पर, जहां आज हम बात करेंगे यूपीएससी Prelims और मेंस से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट एंड रेलेवेंट टॉपिक्स पर from the Hindu editorial and op-ed section. तो इस चर्चा में आगे बढ़ने से पहले हम चलते हैं कल के कुछ सवाल मैंने आपको दिए थे with reference to electoral reform bill, जहां पे दो क्वेश्चंस थे। एक तो ये असर्शन रीजंस वाला था जिसका आंसर डी होगा। I think कुछ बच्चों ने जवाब दिया है, उनका आंसर सही है, कंग्रेचुलेशंस। आपका नहीं सही है, कमेंट करके बताइए, हम फीडबैक शेयर करेंगे। सेकंड, आप लोगों ने, कई सारे लोगों ने I think ये क्वेश्चन मिस कर दिया होगा, मैं भी नहीं बताऊंगा अभी। I would request you guys to kindly let us know what is voice vote, bogus voter क्या होते हैं, बॉन्ड्स क्या होते हैं, सर्विस वोटर्स क्या होते हैं। These are the prelims fact guys. आ सकता है, you never know. ये पता है क्या है? ये है Basic Concepts हैं। जब हम कोई भी आर्टिकल पढ़ते हैं, इन उस आर्टिकल में इन सारे टर्म्स की बहुत फ्रीली बात होती है, और जब हम इन सारे टर्म्स को नहीं समझेंगे तब तक आर्टिकल ही समझ में नहीं आएगा, या फिर अगर मैं कुछ समझाऊंगा भी तो भी नहीं समझ में आएगा। तो कमेंट करके बताइए, अगर नहीं आता है तो फिर मैं हूं, कहां जा रहा हूं, आपके साथ हूं, बताऊंगा जरूर। ठीक, नेक्स्ट जो हमारा, अ, MCQ था उसका आंसर होगा ये बी। आप लोगों मैच कर लीजिएगा, इंडियन फॉरेस्ट एक्ट से रिलेटेड है। ठीक है, ये बहुत ही, अ, प्रोबेबल क्वेश्चन बन सकता है। ओके, सो अब इस चर्चा में आगे बढ़ने से पहले हम नजर डालते हैं अपने सीडी यूट्यूब क्लासेस के ऊपर, जहां पे डेली बेसिस पे ये सारे, अ, प्रोग्राम्स रिलीज होते हैं। एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन यहाँ पे ये है दोस्तों, हम अपने टाइम के हिसाब से हम प्रोग्राम पब्लिश कर देते हैं। नोटिफिकेशन यूट्यूब की आए चाहे ना आए, आपको उससे मतलब नहीं है। आप उस टाइम के हिसाब से सबसे पहले हमारा OpEd Analysis जाता है, जो ये प्रोग्राम है 11 से 12 के बीच में चला जाता है। आप प्लीज यूट्यूब ओपन करके देख सकते हैं। इनफैक्ट अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए, तभी पता चलेगा कि कब प्रोग्राम आ रहा है कब नहीं आ रहा है, क्योंकि आप बेल आइकॉन भी दबाएंगे। So press the bell icon यहाँ पे एंड then start You will start getting these notifications, ठीक है, चाहे वो Ethics के रिलेटेड हो, चाहे CSAT से हो, या फिर Decoding UPSC हो जो नॉन एकेडमिक है हमारा, या फिर कौन बनेगा सिविल सर्वेंट ऐसे टॉपिक हो, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आज के Editorial की तरफ। आज के दो Editorial मैंने कवर किए हैं, बहुत होलिस्टिक तरीके से मैंने कवर किए हैं आपके लिए। ओके, सो ये चीजें मैं पढ़ा चुका हूं आपको ऑलरेडी, ठीक, चाहे ये public health, national family health survey के ऊपर है, ठीक, चाहे Ujjwala Scheme के ऊपर है, ये मैं ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूं, लेकिन there is a very strong reason why I have taken this topic. Okay, in fact ये जो टॉपिक है जे एंड के से रिलेटेड, ये मैंने कल या परसों पढ़ाया था आपको, और इनफैक्ट ये जो चील से रिलेटेड गैब्रियल जो उन्होंने यंगेस्ट प्रेसिडेंट हुए हैं उनसे भी रिलेटेड मैंने आपको पढ़ा चुका हूँ। लेकिन अभी ये मुद्दा और गर्म हो रहा है, इसको गर्म होने दीजिए। बात तब तक जो मुद्दे ऑलरेडी बहुत ऊपर हो चुके हैं, जिनसे हमें रेलेवेंसी मिल सकती है, यूपीएससी एग्जाम में हमें फायदा हो सकता है, वो ये टॉपिक्स हैं। ओके, नीडेड एक तो ये है, दूसरा ये है कुकिंग फ्यूल प्लान। बहुत होलिस्टिक तरीके से कवर किया है मैंने, तो आराम से नोटपैड निकालिए, लिखना शुरू करिए। जहां पे लगे वीडियो पॉज करना है, यूट्यूब वीडियो है, पॉज करिए, पॉज करके आराम से नोट लिखिए, और जो नहीं समझ में आ रहा है उसका भी नोट बनाइए और कमेंट में लिख के बताइए, ताकि मैं अगले दिन उसको तुरंत कवर करूं। Okay, so national family health survey, मैं इसके बारे में बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगा, ऑलरेडी आपको पता है ये क्या है, क्यों है, कब हुआ था लॉन्च, किस मिनिस्ट्री के अंदर है, ये सब मैं नहीं बताऊंगा। आज जो एस्पेक्ट है वो थोड़ा सा डिफरेंट है और ये भी एस्पेक्ट जानने की बहुत ज़रूरी है। और Editorial एंड OpEd Analysis का मतलब ही यही है कि हम होलिस्टिकली हर एस्पेक्ट को कवर करें, चाहे वो कितना मिनिस्क्यूल हो। ओके, सो शुरू करते हैं हम। पहला जीएस पेपर टू से रिलेटेड है ये ऑफ कोर्स, और बहुत सारे ऑलमोस्ट 40 टू 50%, 40%, 30% टॉपिक्स ये कवर हो जाते हैं, ठीक है। इनफैक्ट जीएस वन से भी रिलेटेड है इसमें, ठीक। Poverty, gender issues related to बच्चों के साथ, महिलाओं के साथ, गरीबी, भुखमरी और गवर्नमेंट पॉलिसीज, बहुत ही बड़ा मुद्दा है ये, ठीक है। आइए चलते हैं। तो इस पूरे आर्टिकल में बहुत डिटेल में ये बताया है कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे एक बहुत बड़ा सर्वे है, पूरे कंट्री का सबसे बड़ा सर्वे है एक तरीके से। कहीं ना कहीं जो हमारा कास्ट सेंसस है थोड़ा सा कम ही होगा उससे, उसके बाद यही आता है, ठीक है। इस सर्वे में इतनी इंपॉर्टेंट चीजें सर्वे की जाती हैं, जो पैरामीटर्स होते हैं, चाहे वो फर्टिलिटी, चाइल्ड मोर्टेलिटी, कॉन्ट्रासेप्टिव, ढेर सारी चीजें कवर की जाती हैं, और वो डेटा अवेलेबल है बहुत बड़े लेवल पे, ठीक है। तो उस डेटा का जो निचोड़ है वो कैसे निकालते हैं, ठीक, तो डिटेल में हम समझेंगे। सबसे पहला पॉइंट है इसका रेंज और स्कोप। तो NFS is largely It's a largest survey conducted in representation of sample household. घरेलू मामलों से लेके ये भारत का सबसे बड़ा सैंपल सर्वे होता है यहाँ पे, ठीक है। अगर विमेन से रिलेटेड हो गया, चाइल्ड से रिलेटेड हो गया, हस्बैंड वाइफ से रिलेटेड हो गया, कोई विमेन प्रॉब्लम है उससे रिलेटेड हो गया, सेक्स से रिलेटेड हो गया, या फिर कॉन्ट्रासेप्टिव से रिलेटेड हो गया, ये भारतीय इतिहास का सबसे बड़ा हाउस होल्ड सर्वे है अभी भी, ठीक है। इसकी शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में शुरुआत हुई थी और लगभग चार से पांच सालों के अंतराल में ये इसका सर्वे कंडक्ट होता है। ये वही सर्वे है जो बाहर के दुनिया में, विदेशी दुनिया में, जिसको हम कहते हैं डेमोग्राफिक एंड हेल्थ सर्वे, जिसको डीएचएस कहते हैं, ठीक है, सेम वही सर्वे है। इसमें जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इंफॉर्मेशन होती है, ये याद रखिए Prelims के फैक्ट हैं, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जाती है, मैं फिर से बोल रहा हूं डिस्ट्रिक्ट लेवल, डिस्ट्रिक्ट लेवल मतलब समझिए कि ये रिमोट एरिया में जा रहा है, ये हम स्टेट लेवल और नेशनल लेवल की बात नहीं कर रहे हैं। District level, fertility, child mortality, contraceptive practices, reproductive and child health एक ही में होना चाहिए था, nutrition, utilization and quality of health services, ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होता है। और सबसे ज्यादा इसमें किसका सैंपल जाता है, सबसे ज्यादा किसकी भागीदारी होती है इसमें? विमेन्स की। कौन सी? एज 15 टू 49, ओके, इंक्लूडिंग जो मैरिड हैं तो उन, उनके हस्बैंड भी इसमें इंक्लूड होते हैं, ठीक, समझ में आ गया। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ये इंफॉर्मेशन होती है। आ सकता है आपके क्वेश्चन में डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा तो फिर कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है, ये सारी चीजें मेंशन करनी है आपको। हु फंड्स, ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, ये भी पैसा कौन देता है उसके लिए, ठीक है। आपको जान के हैरानी होगी कि इसका पैसा बाहर से भी आता है, हमारी सरकार भी देती है, और इसका एक रीजन भी है। रीजन मैं आपको बताता हूं अभी। लगभग एक एक सैंपल सर्वे, जो एक एक सर्वे होता है वो जैसे चार साल या पांच साल में एक नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे हो रहा है, ओके, वो ढाई सौ करोड़ एक सर्वे में लगता है। जैसे मान लीजिए कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे अभी फाइव हुआ है, ढाई सौ करोड़ या उससे ज्यादा पैसे इसमें लगे हैं, इन्वेस्ट किए गए हैं इन सारे रिपोर्ट्स को तैयार करने में, ठीक। कौन कौन इन्वेस्ट करता है? पहला है United State Agency for International Development, ठीक, दूसरा है department of international development, and तीसरा है Bill and Melinda Gates Foundation, चौथा यूनिसेफ खुद है, फिर um, पांचवा है the Ministry of Health and Family Welfare, Bharat सरकार, ठीक है। एक बॉडी है वो भारत सरकार की है, बाकी चार बॉडी यहां। ऐसा क्यों है? देखिए ऐसा इसलिए है क्योंकि वर्ल्ड लेवल पे भी जो हमारा यूनिसेफ है, ठीक है, या फिर जो हमारी यूएनएनसी है, वर्ल्ड लेवल पे ये सारे डेटा रिक्वायर्ड होते हैं, ठीक। चाहे इंडिया के ही नहीं, हर कंट्री में ये लोग इन्वेस्ट करते हैं और वर्ल्ड लेवल पे ये डेटा कलेक्ट होता है, ठीक। तभी तो एक पॉलिसी और फिर रेगुलेशन रूल्स बनते हैं। जरूरी नहीं कि सिर्फ ये चीजें इंडिया तक ही सीमित हैं, नहीं, वर्ल्ड लेवल पे इसके डेटा जाते हैं। तो जब वर्ल्ड लेवल पे इसका डेटा जा रहा है तो कहीं ना कहीं इंडिया को ये लोग फंड करते हैं कि आप अपना डेटा हमें दीजिए, तो बेस्ड ऑन that हम कोई पॉलिसी नीति निर्माण करेंगे, बेस्ड ऑन that हम आपको डेवलपमेंट इंडेक्स पे आपको ले आएंगे, फिर इंडिसेस डिसाइड होते हैं। Okay, now one over year scope has increased. Scope has increased कहां कहां पे? इस नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का जो स्कोप है वो इंक्लूड किया है एचआईवी को, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज को, जैसे टबैको से होने वाले हैं, अल्कोहल से होने वाले हैं, hypertension, blood sugar etcetera, vitamin D three, ये तो मतलब अब अर्बन एरियाज में हर इंसान की कमी, शरीर में कमी रह रही है विटामिन डी थ्री, धूप में जाना पसंद ही नहीं कर रहे हैं लोग, इतने ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड हो गए हैं लोग, ठीक है। Other surveys and goals. So जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे है जो भारत में कंडक्ट होता है वो कौन कराता है? अब मिनिस्टर लोग तो आएंगे नहीं, कराता कौन है? International Institute of Population Sciences, जो कि मुंबई में है, ठीक है। आईआईपीएस कहते हैं, and actual survey is outsourced, ये पूरा आउटसोर्स्ड है, ये लोग कंडक्ट कराते हैं, ठीक। और NFHS is not only the survey that conducts health ministry conducts, okay. Health ministry के अंदर बहुत सारे आते हैं सर्वे जो कि हेल्थ मिनिस्ट्री कंडक्ट करती है, सिर्फ NFHS ही नहीं है। वो कौन कौन सी हैं? ये सारी पांच हैं। National monitoring survey, national mental health survey, global adult tobacco survey, alcohol survey, comprehensive national nutrition survey and many others. ये भी एक में होना चाहिए था, ठीक। पांच हैं ऐसे, और भी कई सारे हैं जो कि कंडक्ट कराए जाते हैं। Many of these have been implemented, ये देखिए इंपॉर्टेंट लेवल है, many of these have been implemented by premier academic institution, cost 25 crore एक बार इनकी लागत होती है। ये चीज ध्यान में रखना दोस्तों, ये सारी जो चीजें हैं, ये सारे जो सर्वेज हैं वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे नहीं होती हैं। यहां लिखा हुआ है none of these generate district level estimates. Question आ सकता है आपको Prelims में कि क्या डिस्ट्रिक्ट लेवल में ये सारे सर्वेज कंडक्ट होते हैं, कंफ्यूज जाएंगे आप, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं कह रहा हूं कि Editorial पढ़ना जरूरी है, एनालिसिस उसका समझना जरूरी है, क्योंकि बहुत डिटेल्ड में आपसे पूछा जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस, ठीक है, डिफरेंसेस इसलिए बताए गए हैं कि ऑलरेडी यहां पे आप देख रहे हैं कि tobacco, for example the global tobacco survey, ठीक, ये इसमें कंडक्ट होता है। लेकिन जब हम national family health survey conduct करते हैं उसमें भी लोग टोबैको से रिलेटेड सवाल पूछते हैं, ठीक है। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि लगभग 1200 क्वेश्चंस महिलाओं से पूछे जाते हैं नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे में, 1200 क्वेश्चंस, और लगभग 890 क्वेश्चंस मेंस से पूछे, मर्दों से पूछे जाते हैं। ये आंकड़ा NHFS 4 में कम था, ये आंकड़ा लगभग 900 क्वेश्चन था महिलाओं से और लगभग 700 क्वेश्चन आई थिंक था मर्दों से, ठीक है। लेकिन अब ये क्वेश्चंस बढ़ते, आप समझ रहे हैं 1100 क्वेश्चंस का कैसे आंसर देते होंगे वो, ठीक है। इसके इस, इस पे भी हम एक पहलू पे आएंगे अभी। सो, इसकी रिक्वायरमेंट ये बेसिकली है, the requirement of the monitoring of NCD non communicable disease target are not met by NFHS, ठीक है, as it covers an age group different than that needed for the global set indicators, ठीक है। अब जो NFHS की जो कवरेज है वो स्पेसिफिकली मैंने बताया था ना विमेन से रिलेटेड है और उनके हस्बैंड से रिलेटेड है, ठीक है, वो एज 15 से 49, ठीक। लेकिन जो टोबैको वाला सिस्टम है, national communicable non non communicable disease हो गया, टोबैको हो गया और ट्यूबरक्लोसिस वगैरह हो गया, इनकी कोई एज डिफरेंस नहीं है, ये ओवरलैप करते हैं इसमें, ठीक है। तो अलग अलग होने चाहिए, लेकिन हम क्या कर रहे हैं नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे में हम सब एक ही साथ पूछ रहे हैं और फिर हम अलग से टोबैको वाले सर्वे में भी पूछ रहे हैं। सो, एक ही सवाल दो अलग अलग एजेंसियां पूछ रही हैं, अलग अलग सर्वे पूछ रहे हैं। इसका भी एक रीजन है, यहां पे लिखा हुआ है for tobacco we have another vertical survey that why that's then why we do questions on these. ये भी एक क्वेश्चन है, ठीक है, अगर आपको पता है तो प्लीज आंसर करके बता दीजिएगा मुझे, ठीक, अदरवाइज मैं यहां बता रहा हूं। It is because we are confusing research and program monitoring and surveillance needs, right? एक ही चीज का दो सैंपल सर्वे हो रहा है और फिर कंफ्यूज हो जाएंगे। मान लो एक आदमी ने अलग अलग जवाब दे दिया, डेटा मैच नहीं हुआ, कंफ्यूज हो गए, अलग ही रिपोर्ट आ रही है, ठीक है। So questions on domestic violence and blood collection for vitamin D three level are good example of these lopsided thinking, ठीक है। मतलब domestic violence, blood collection for vitamin B three वगैरह ये सब NHFS में कराए जाते हैं, जो कि वो अच्छी चीज़ है, मतलब वो ज़्यादा डिपेंडेंट है उस मामले में, यही होना चाहिए उसमें, ठीक है, जो हमारा एम है NHFS का, ठीक। अलाइनमेंट, अब इसकी जो अलाइनमेंट है उसमें दिक्कतें आ रही हैं। अलाइनमेंट मतलब कि एक सर्वे और दूसरे सर्वे में जो अलाइनमेंट है इसको क्या करना चाहिए और इसको क्या करना चाहिए, ठीक है। देखिए इसमें जो सबसे ज्यादा दिक्कत होती है ना, स्टेक होल्डर कौन है इसमें? सबसे बड़ा स्टेक होल्डर जनता, आम जनता, मतलब हाउस होल्ड, जहां पे ये सैंपल सर्वे होता है। यहाँ पे आपको एक फोटो दिखा दूं मैं, ये लोग जो हैं, ठीक, ये बैठी हैं महिला, ये बैठी हैं, ये बैठी हैं, इनको घंटों बैठना पड़ता है इन सारे चीज़ों का जवाब देने के लिए, ठीक है। ये सबसे बड़ी स्टेक होल्डर है, क्योंकि इनके बिना तो फिर कुछ हो ही नहीं पाएगा ना। मतलब जो आम जनता है, जो आम महिलाएं हैं, जो वर्ग में हैं पंद्रह से उनचास साल के एज में, उनके बिना तो कुछ हो ही नहीं पाएगा, ठीक। सो सबसे बड़ा जो दिक्कत आ रही है वो अलाइनमेंट में यहाँ आ रही है कि इतने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इतने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि हद इसका कोई तोड़ नहीं है। लेकिन इनके अलावा बाकी सब लोग खुश हैं, जो कंडक्ट करा रहे हैं वो खुश हैं, जो मिनिस्ट्री कंडक्ट करा रही है वो खुश है, उनको रिपोर्ट मिल रहा है, डेटा मिल रहा है। So we have to channelize things. मतलब कहना यह है कि आप कंडक्ट कराइए सर्वे, लेकिन सवाल जो है वो ओवरलैप ना करें, ठीक है। एक बार वो बता दिया, वो बता दिया, फिर एक महीने बाद आप दूसरा सर्वे कंडक्ट करा रहे हैं, फिर वही चीज़ आप पूछ रहे हैं उसमें, ठीक है। तो फिर लगने लगा अरे मैंने क्या किया, लगता है कोई इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, बार बार सवाल पूछ रही है आके। इन लोगों को उतना नहीं पता हो पाता है, तो हमें रेस्पेक्ट करनी चाहिए इस मामले में, ठीक है। अनदर रीजन ये है कि NFHS, national family health survey जो है वो बहुत टाइमली होता है, ठीक है। वो लगातार पिछले बीस सालों में चार पांच बार हो चुका है, ठीक है। लेकिन जो और सर्वेज हैं, जैसे ये सारे सर्वे मैं आपको दिखाऊं, ये for example national monitoring survey एक बार हो चुका है, अगला कब होगा ये नहीं पता, ठीक है। मेंटल हेल्थ सर्वे अभी रिसेंटली हुआ था, अगला कब होगा नहीं पता। अल्कोहल सर्वे बहुत पहले हुआ था, अगला कब होगा नहीं पता। लेकिन ये जो हमारा नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे है ये टाइमली होता रहा है और इसमें काफी क्वेश्चंस कवर आते रहे हैं। इस वजह से कहीं ना कहीं अलाइनमेंट में डिफरेंस है। लोग कहते हैं कि ठीक है चलने दो, मतलब एक गाड़ी तो चल रही है ना, ठीक है। लेकिन आप वही तो इन्होंने ऑथर ने जो है उन्होंने यही बोला है कि भैया आप एक ओमनी बस में कितना लेके जाओगे, आप कब तक चलाओगे उसको, ठीक है। रेफर टू न्यूज़पेपर मैंने लिखा है यहाँ पे, तो यहाँ पे ये सिस्टम है अलाइनमेंट इन डिफिकल्टीज, ठीक है। सो इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है refer to newspaper that we do not have survey of NNMS will be conducted through, यहाँ पे मेंशन किया, मेरा कर्सर देख रहे होंगे आप। अनदर एग्जाम्पल, हाँ इसलिए मैंने लिखा था, another example is the issue of wide divergence in sex ratio at birth reported by NFHS and the sample registration system. अब जो सेक्स रेशियो बर्थ NHFS बता रहा है या फिर सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम बता रहा है, वो मैच क्रॉस सेक्शनल है, मतलब कि ज्यादा मैच नहीं कर रहा। So the SRS is a better system for it as it is continuously enumerates the population, unlike the NFHS which is cross-sectional survey.
ठीक है, also known as recall biases. मतलब ये है कि एसआरएस जो है वो बेहतर सिस्टम है जब हम सेक्स रेशियो एट बर्थ के मामले में जब हम जाएंगे, ठीक है, तो इसके बारे में भी हमने पढ़ा है एसआरएस के बारे में भी, ठीक है। तो ये एक बेटर अलाइनमेंट की ज़रूरत है यहाँ पे, ठीक है। जो सर्वे उस लेवल पे, for example sex ratio at birth, सबसे ज़्यादा जो दिक्कतें होती हैं वो हैं कुछ स्टेट्स में, फॉर एग्जांपल हरियाणा, पंजाब, झारखंड, यूपी, इन मामलों में एसआरएस काफ़ी बेहतर है, बहुत डिटेल में कवर करता है इन सारी चीज़ों को। लेकिन NHFS जो है वो होलिस्टिक है, ओवरऑल इंडिया है, वो कवर उतना डिटेल में नहीं कर पाता किसी स्पेसिफिक एम को, ठीक है। हमारा लार्जर एम है यहाँ पे, ठीक। नेक्स्ट हम चलते हैं, इन्होंने एक सवाल पूछा है इसमें कि can we now show that we have capacity to plan the public health data needs for the country and ensure that these data are collected in orderly and regular manner? ठीक, तो बजट एलोकेशन से सवाल है इसका, अगर आप चाहें तो कैसे लिखना है इसका आंसर आप बता सकते हैं, क्या लिखना है मत बताइएगा, कैसे लिखना है मतलब फ्रेमवर्क। ओके, नेक्स्ट ऑथर ने सजेशंस दिए हैं। सजेशंस बोले तो तीन चीजें बताई हैं नेशनल सर्वे के लिए। उन्होंने कहा है एक ब्रिज होना चाहिए NFHS focusing on reproductive child health issues, जो आरसीएच है, ठीक है। दूसरा behavioural surveillance survey focusing on HIV, NCD, water sanitization, hygiene जो वॉश कहते हैं, एंड रिलेटेड बिहेवियर्स। तीसरा सर्वे होना चाहिए जो कि blood pressure, anthropometry, blood sugar serology done in every three to five year in staggered manner. इन सब के बारे में बोला है कि तीन से चार साल में होनी चाहिए। मतलब कि बाइफर्केट कर दिया है उन्होंने नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के जो पूरा एम एंड ऑब्जेक्टिव है उनको बाइफर्केट कर दिया तीन चीजों में। और कहा है कि जो राज्य सरकारें हैं, स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, उनको भैया स्टेप लेना पड़ेगा, सामने आना पड़ेगा। सिर्फ ये यूनियन गवर्नमेंट की ही जिम्मेदारी नहीं है, राज्य सरकार को भी सामने आना पड़ेगा और फाइनेंशियली कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा, फिजिकली कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा for detailed understanding of some issues. ठीक है, किसी किसी राज्य में कोई कोई इशू बहुत ऊपर है, ठीक है, मोर्टेलिटी रेट कहीं महिलाओं, प्रेग्नेंट वुमेन्स का, बच्चों का बहुत ज़्यादा है, किसी कहीं पे कम है, इन्फर्टिलिटी रेट कहीं ज़्यादा है, कहीं कम है। तो एक राज्य स्पेसिफिक भी ये इश्यूज हैं, उनको टैकल करने के लिए स्टेट को आगे आना पड़ेगा, ठीक है। Each round of survey should be focused on specific interest, ठीक है। ऐसा नहीं कि हम कुछ भी कर रहे हैं, कभी भी कर रहे हैं, that should have a specific thing कि इस बार का जो सर्वे होगा वो दो से तीन चीजों पे फोकस किया जाएगा, दैट्स इट, ये वाला मामला है। और कहा गया है कि ये सारे जो डेटा हैं पॉसिबल हो तो पब्लिक डोमेन में रिलीज करिए ताकि लोगों को भी पता चले। इतना तो लोग जानते ही हैं, इतना तो लोग आंकड़ा थोड़ा मोड़ा सम, समझ ही जाएंगे कि सौ में से पचास लोग आ, को टीबी है और सौ में से पचास लोग को टीबी नहीं है, या फिर कौन आ, आ, हमारी पूरे भारत की जनता में कितने लोग सिगरेट पी रहे हैं, कितने लोग शराब से मर रहे हैं, इतना तो डेटा सबको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये पब्लिक डोमेन में कुछ इंफॉर्मेशन ऐसी लाएं जो कि आम जनता के लिए फायदेमंद हो, समाज के लिए फायदेमंद हो, ठीक है। So that data enriching the discussion and unlock the full potential of this survey. Okay, again इन्होंने एक सवाल पूछ दिया यहाँ पे कि are we ready to establish a public health data architecture that the country of our complexity needs? मेरा तो आंसर है यस वी आर रेडी, ठीक है। आपका क्या आंसर है आप कमेंट करके बताइएगा। We have a technical capacity to do, I agree, all which requires political will, ठीक है। राजनीतिक विल चाहिए, बाकी तो कैपेसिटी भी है, जनता भी हमारे पास, स्किल्ड लेबर भी है, अपर स्किल्ड लेबर भी हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर भी है, बस एक विल चाहिए, ठीक है। राइट, सो ये आर्टिकल हमारा यहाँ खत्म होता है। सो आई होप ये एक होलिस्टिक अप्रोच हमने यहाँ पे अपनाया है। एंड uh, इससे रिलेटेड मैं आपको यहाँ पे दिखा दूं, एक रोड मैप है। uh, uh, या सो आई थिंक ये आर्टिकल यहाँ खत्म होता है। That's an holistic way we have approached. Now coming back to our next article which is the clean cooking fuel plan needs more firing up. मतलब ये उज्ज्वला स्कीम से रिलेटेड ये ये पूरा मुद्दा है और हम इसके बारे में ही बात करेंगे, ठीक है। देखिए उज्ज्वला स्कीम से रिलेटेड ये जो मैडम हैं जिन्होंने जो ऑथर हैं निधि प्रभा तिवारी जी, ये एक गांव में गई, ठीक है। जो ये इनका फोटो देख रहे हैं आप, इनके पास ये गई, इन्होंने इनसे पूछा कि आप LPG यूज़ करते हो? इन्होंने कहा हाँ यूज़ करते हैं। इन्होंने कहा कि कुछ दिनों से मेरा LPG ख़त्म हो गया है, फ़ोन नहीं मिल पा रहा है और इस वजह से डिलीवरी नहीं हो पाई LPG की। तो मैडम ने फ़ोन मिलाया, इनके ही दिए हुए कार्ड के इंफॉर्मेशन के मुताबिक फ़ोन मिलाया, जो एजेंसी है LPG लो, लोकल एजेंसी वहाँ थी, उनको फ़ोन मिलाया। उन्होंने कहा कि हाँ हम डिलीवर कर सकते हैं, दो से तीन दिन लगेगा। उन्होंने डिलीवर कर दिया, ठीक है। ये महिला प्रेग्नेंट थी और एक बच्चा है इनका, दूसरी बार ये प्रेग्नेंट थी और ये अफोर्ड कर सकती थी। ये टोटल पूरी कहानी है, ठीक है। लेकिन इस कहानी के पीछे ये केस स्टडी थी, ठीक है। इस कहानी के पीछे बहुत बड़ा सर्वे छुपा हुआ है, बहुत बड़ी वे फॉरवर्ड छुपी हुई है। क्या छुपी हुई है हम ये देखते हैं। आई होप आपको ये कहानी समझ में आ गई होगी। सो, ये जो हमारा उज्ज्वला स्कीम है वो जीएस पेपर थ्री से रिलेटेड है, जीएस पेपर टू से रिलेटेड है, food security, women's health, government policies, intervention, ठीक है। ये वाला जो इससे पहले हमारा जो आर्टिकल था, ठीक है, अब उसके आगे क्या होगा, ऐसी स्कीम्स आती हैं, ठीक है। जो हमारा national family health survey article था उसके बाद इसको लगा लीजिए आप, ठीक है, चैप्टर टू आ जाएगा। सो, हम सबको पता है, मैं फिर से इस प्रोग्राम के डिटेल में नहीं जाऊंगा। उज्ज्वला स्कीम क्या थी, आ, मोदी जी ने कितने सिलेंडर्स बांटे थे, किसको बांटे थे, वो मुद्दा नहीं है आज का। फिर से एक ये अलग एंगल है, अलग एस्पेक्ट है, ठीक है। तो जो एम एंड ऑब्जेक्टिव है वो तो बताना ही पड़ेगा, राइट, कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना is a flagship scheme of दो हज़ार सोलह की है, ठीक है। ये टू पॉइंट वन की बात हो रही है, सॉरी उज्ज्वला वन और फिर दो हज़ार सोलह में आया था और अभी टू पॉइंट ओ आ चुका है, ठीक। जिसका ऑब्जेक्टिव यही था to make clean cooking fuel such as LPG available to the rural and deprived household. Rural and deprived, rural and deprived याद रखिएगा, rural and deprived household which were otherwise using, क्या यूज करते थे, कोयला, काऊ डंग, लकड़ी, ये सब यूज करते थे, ठीक। अब यही सब यूज करते थे, इसी वजह से बहुत सारी बीमारियां होती थी। सो, इन चीज़ों को ऑब्जर्व करने के लिए बहुत माने जाने प्रोफेसर रहे थे किर्क स्मिथ, जो हाल ही में उनकी आ, गुजर गए, नहीं रहे हमारे बीच। किर्क स्मिथ, ये है उनकी फोटो, जिन्होंने तीन दशक तीस साल भारत में भी गुजारे, भारत में बिताए और एक जबरदस्त सर्वे निकाला, ठीक। वो सर्वे कहता है कि जितने भी ये रूरल एंड डिप्राइव्ड हाउसहोल्ड हैं वो यूज करते हैं कोल, काउडंग और ये फायर, लकड़ी उकड़ी, इस पे खाना बनाते हैं किचन में। और ख़ास करके जो महिलाएं हैं, क्योंकि ऑफ कोर्स भारत में हमारी महिलाएं खाना बनाती हैं जिस हिसाब से परंपरा चली आ रही है जो गाँव में, ठीक है, पेट्रियार्की भी कहीं ना कहीं इसमें है, लेकिन जो खाना बनाती हैं, जो प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं, उनको अफेक्ट हो रहा है उस धुएं से, उस लकड़ी के धुएं से, उस कोल के धुएं से, उस काउ डंग के धुएं से अफेक्ट हो रहा है। और फिर उनको, उनके जो वूम्ब है, जो बच्चा पल रहा है अंदर, या उनके हेल्थ पे बहुत गहरा असर पड़ता है। मतलब कि इन्होंने बात की थी indoor air pollution in India, किसके बारे में? Indoor air pollution in India. तीस साल तक इन्होंने रिसर्च किया इस पे और यही पाया कि हमें LPG पे मूव करना पड़ेगा सो that कि ये हेल्थ गेन हो जो ट्रीटिंग प्रेग्नेंट वुमेन है, ठीक है। ये और हमारी एक डॉक्टर भी हैं, डॉक्टर गार्गी, जो उदयपुर में एक रूरल हेल्थ क्लिनिक चलाती हैं, एक एनजीओ भी है उनका। शी ऑल्सो रिकमेंड्स कि गैस होना चाहिए, अदरवाइज ट्यूबरक्लोसिस पेशेंट्स उनके पास आते हैं कंसल्ट करने के लिए। मतलब टीबी होता है दोस्तों, इतना खांसी, इतना धुआं निकलता है, तो एक बीमारी का घर है ये, ठीक है। अकॉर्डिंग टू ये जो डेटा हमने अभी पढ़ा है, according to National Family Health Survey 5, there were higher prevalence of TB. देखा आपने कैसे इंटर रिलेट कर रहा है टॉपिक, ठीक है। यही हमें करना है मेंस के एग्जाम में भी, ठीक है। In household they were using solid fuels when compared to those who were cleaning cooking fuels in most of the state, ठीक है। जो लोग यूज कर रहे हैं ये सारी चीजें, लकड़ी, कोयला, उनके हेल्थ पे बहुत बुरा असर पड़ा है, बजाय जो लोग गैस यूज कर रहे हैं वो मजे में हैं और कोई दिक्कत नहीं है उनको, ठीक है। So the fuel stacking is similar to the practice of poor. In fact लोग स्टैक भी, मतलब स्टॉक भी ढेर सारा भर के ले आते हैं, रख लेते हैं। और ये चीज जो हमारा बास्केट ऑफ लिवलीहुड है ना, ये टर्म याद रखना, बास्केट ऑफ लिवलीहुड, ये इंपॉर्टेंट टर्म है, जहाँ पे इंटर गवर्नमेंटल पैनल ने, Inter Governmental Panel on Climate Change ने इसको डिस्क्राइब किया है क्या होता है ये बास्केट ऑफ लिवलीहुड या फिर energy basket of the poor. So basically जो बास्केट ऑफ लिवलीहुड है और उनका जो एक ही source, single source of option बच जाता है वो लकड़ी, उसी को जलाओ, उसी को करो। सो दिस अकाउंट्स बहुत सारी चीज़ें होने लगती हैं, और सिर्फ इसी वजह से नहीं, बहुत सारी चीज़ें जैसे अनइवन कैश फ्लो, पैसा रुपए नहीं है, सीजन अनअवेलेबिलिटी ऑफ बायोमास, ठीक है, बारिश वगैरह बहुत ज़्यादा होती है तो काउडंग नहीं हो पाता है, लकड़ी भींग जाती है, तो फिर कोयला जलाते हैं। And then ambient heating requirement during winters, ठीक है, आग तो जलाते हैं ना, कितने लोग लकड़ी जलाते हैं, कितने लोग प्लास्टिक भी जलाते हैं, पत्ते जलाते हैं, ठीक है, घर में ही, मैं घर की बात कर रहा हूँ, ठीक है, काउडंग जलाते हैं और उसके बगल में बैठ के हाथ सेकते हैं, और वो धुआं अंदर भी तो जाता है यार, तो फिर नुकसान तो करेगा ही करेगा। और दूसरी बात ये कि अगर आपके पास सिलेंडर है, LPG सिलेंडर है, तो जाड़ों में, सर्दियों में, ठंड में खाना बनाने में तो आसानी होती है ना, ठीक है, आपके हाथ एकदम कड़े हो जाते हैं, टाइट हो जाते हैं, इवन आप आराम से खाना, पानी गर्म कर सकते हैं, खाना बना सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास सिलेंडर ही नहीं है तो फिर आप जाइए कोल, कोयला उठा के ले आइए, लगाइए, इतना सारा काम करिए, फिर लकड़ी उठा के ले आइए, लगाइए। ठंड में कौन करेगा ऐसे? यही करते हैं जिनके पास, जो गरीब होते हैं, लिविंग पुअर हाउस होल्ड होते हैं। इन इसीलिए मोदी जी ने फ्री, और बहुत अच्छी स्कीम है, बहुत ज़्यादा ये चली, और we should applaud the government, NDA government for that, कि बहुत अच्छी स्कीम है, बहुत डिटेल में चली। हाँ, लेकिन हर चीज़ आइडियल नहीं होती, ठीक है, हमें बीच का रास्ता देखना पड़ता है और कहीं ना कहीं सबकी एक लिमिटेशंस होती हैं। बात जो एडमिनिस्ट्रेशन है थोड़ा सा वीक हो गया था, लॉजिस्टिक्स थोड़ा सा वीक हो गया, अदरवाइज स्कीम एकदम एक नंबर की थी, ठीक है। देयरफॉर जो डेटा है ऑन LPG, इसमें डेटा में क्या पाया गया, अभी हम अब परफेक्ट डेटा में जाते हैं जो कि आप अपने आंसर में भी कोट कर सकते हैं। Okay, therefore relatively poor Ujjwala consumer are reaching LPG consumption level of the relatively well off. मतलब कि इसका कहना यह है कि जो रूरल एरिया में वेल ऑफ लोग हैं, जैसे ग्राम प्रधान हो गए, उनसे रिलेटेड बाबूजी हो गए, ठाकुर साहब हो गए, ठीक है, पंडित जी हो गए, राय साहब लोग हो गए, ये लोग वेल ऑफ सिचुएशन में है गांव में, ठीक है। ये लोग लगभग फोर्टी एट परसेंट इनकी कैपेसिटी है, forty eight percent out of hundred percent these are the people in rural areas and they are consuming LPG. Okay, ये देखा गया है कि जो पुअर पीपल थे, जो जो um, इस सब्सिडी में, इस स्कीम के अंदर आते हैं, उनके अंदर इसको यूज करने की कैपेसिटी बढ़ गई है। जहां पे वेल ऑफ रूरल पीपल 48% है, वहीं पे ये बेचारे जो हाउस होल्ड, गरीब हाउस होल्ड से हैं, वो 36% है, 36%। धीरे धीरे ये गैप कम हो रहा है, मतलब कि ये बराबरी आ रहे हैं, मतलब ये लोग भी यूज कर रहे हैं। जो मैं EnergyBasket के बारे में बोल रहा था वो ये था, it is also not a green house gas, ठीक है, ये भी कोई ग्रीन हाउस गैस नहीं है LPG, जो कि हमारे intergovernmental panel on climate change ने बताया है, assigned with global warming potential factors of zero. Solar solar electric heater, improved biomass, चूल्हा, biogas qualified to be part of EnergyBasket. EnergyBasket में क्या क्या आता है, ये है। तो जब आप मेंस का आंसर लिखोगे तो ये सारे कीवर्ड्स इंपॉर्टेंट हैं, आपको जरूरी नहीं है लिखना बायोमास, चूल्हा, बायोगैस, सोलर, नहीं, आपको EnergyBasket लिखिए, समझ जाएंगे लोग, ठीक है। दूसरा, विच फैक्टर हेल्प, यहाँ पे मैंने लिखा है रेफर टू न्यूज़पेपर। आइए देखते हैं यहाँ पे क्या है। डेटा ऑन LPG गैस 45%, ये मैंने आपको बता दिया, मेरा कर्सर देख रहे हैं आप। और non rural customer LPG has earned, okay, so ये ऑलरेडी मैंने चीज़ें आपको बता दी हैं, ठीक। विच फैक्टर हैज़ हेल्प्ड, अब आते देखते हैं कि असल में ये जो आप फोटो देख रहे हैं ट्रांसपोर्टेशन वगैरह की, ऐसे क्या फैक्टर्स हैं जो जो इसको हेल्प किए हैं, उज्ज्वला स्कीम को लिटरली हेल्प किए हैं। गांव में भी एक ज़माना था कि गांव में तो आप भूल ही जाओ सिलेंडर जाएगा, आज भी हैं गांव जहां पे सिलेंडर नहीं पहुंच पाता है, लेकिन आज भी गांव हैं जहां पे लोग यूज कर रहे हैं, तभी तो आंकड़े आए हैं, 36% उसी गांव से लोग सिलेंडर यूज कर रहे हैं। तो बदल रहा है ज़माना, स्कीम काम कर रही है ये, ठीक है। Which factor has helped the three oil market companies which handle the distribution. दोस्तों ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है लॉजिस्टिक्स का। कोई भी गवर्नमेंट की जो इनिशिएटिव है, खासकर की जो डेली हाउस होल्ड से रिलेटेड है, उसकी लॉजिस्टिक्स से रिलेटेड जितने भी पहलू हैं प्लीज उसको याद रखिएगा, आपके आंसर में बहुत जरूरी है, ठीक है। ये चैनल अच्छा होगा क्योंकि इंडिया का लॉजिस्टिक्स डिस्ट्रीब्यूशन मतलब अच्छा नहीं है, ठीक है, खराब भी नहीं है लेकिन अच्छा भी नहीं है। अगर ये चीज सही हो लॉजिस्टिक डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, तो फिर मजा आ जाएगा। मतलब जो ड्यूरेशन है, ठीक है, डिमांड और सप्लाई के बीच में जो ड्यूरेशन है वो तुरंत सॉल्व हो जाएगी। LPG through their network distributor have shifted their focus to reach the low refill consumers. समझ में आ रहा है इसका मतलब? लो रिफिल कंज्यूमर्स मतलब जो नॉन वेल ऑफ लोग हैं, नॉन वेल ऑफ लोग जो हैं वो साल में लगभग चार या पांच सिलेंडर यूज कर लेते हैं, थोड़ा सा उससे ज्यादा छह भी, लेकिन जो वेल ऑफ लोग हैं वो छह सात आठ नौ भी यूज करते हैं, ठीक है। तो जहां पे लो रिफिल कंज्यूमर्स हैं, जो पुअर हाउस होल्ड हैं, उनके पास इनका लॉजिस्टिक्स का फोकस ज्यादा बढ़ गया है, ठीक है। Now it was successful implementation of direct benefit transfer LPG और पहल, प्रत्यक्ष हस्तांतरित लाभ, ठीक है, स्कीम जो कि चौदह में लॉन्च हुई थी, एक्चुअली इसी की वजह से उज्ज्वला स्कीम को पुश मिला, ठीक है, क्योंकि ये ऑलरेडी मार्केट बना रखी थी direct benefit transfer of LPG और पहल स्कीम जो है, which freed up financial resources needed to dream of large scale programme for deposit free LPG connection. ये मस्त मुद्दा था, ये इंपॉर्टेंट मुद्दा था, इसको आप एज एन एग्जाम्पल रख सकते हो, ठीक है। इसमें मैंने लिखा है रेफर टू न्यूज़पेपर, तो यहाँ पे the next was enhance various capacity such as, हाँ, तो द नेक्स्ट स्टेप जो था, जो ही मैंने लॉजिस्टिक्स की बात की थी, वो यही है। फॉर एग्जाम्पल, अब सिलेंडर आपके घर में आ रहा है और सरकार ने बोला, सरकार ने बोला हम आपको इतना सिलेंडर फ्री देंगे, ये सब्सिडी है और आपके घर में आप उसको बना, लेकिन जो बीच का जो पूरा मामला है, जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन हो गया, जैसे कि गैस पाइपलाइन हो गई, जैसे कि उसको फिल, गैस फिल करने की प्रक्रिया हो गई, ठीक है, उसका जो प्लांट है, LPG गैस का प्लांट है, वो सारी चीजें, वो जो, वो जो बीच की चीजें जो हमें नहीं दिखती हैं, वही इंपॉर्टेंट टैप है, ठीक है। आपको मेंशन करना पड़ेगा वो सारी चीजें, जैसे कि यहाँ पे bottling plants for filling in cylinder, आप मेरा कर्सर देख रहे हैं यहाँ पे, production of cylinder, pressure regulators, house and affordable LPG stoves enhanced, ये सारी चीजें पे काम किया गया था, ना कि सिर्फ कोई बोल दिया था कि भाई हम फ्री करवाएंगे, नहीं, इसके मामले में भी था। In fact petroleum minister Dharmendra Pradhan ji ने बहुत ही उत्साह के साथ इस स्कीम को लॉन्च किया था।
मोदी जी के साथ ही, और उन्होंने जितने भी अपने लोकल एमपीज थे, ठीक है, उनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी थी कि उज्ज्वला स्कीम को सपोर्ट करिए और इसका इम्प्लीमेंटेशन करवाइए, जितने भी सांसद लोग थे उनके एरिया में, तो उनके रिलेटेड, ठीक है। तो ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ थी। थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत ये हो गई थी कि कोरोना वायरस के टाइम पे, नोवल कोरोना वायरस की वजह से, पैंडेमिक की वजह से इसकी सब्सिडी में सप्लाई ट्रांसपोर्टेशन थोड़ी सी धीमे पड़ गई, थोड़ी सी रुक गई। क्यों रुक गई? क्योंकि तब एसेंशियल कमोडिटीज़ पे सरकार का ध्यान चला गया जो कि ज़रूरी था, और उसकी वजह से इस पे जो ध्यान था थोड़ा सा कम हो गया था। लेकिन अब चीज़ें फिर से स्ट्रीमलाइन हो रही हैं और हमें ध्यान देना चाहिए। बीइंग जो सरकार है अब इन चीज़ों को भी ध्यान देना चाहिए क्योंकि ये अच्छी स्कीम थी और इससे बहुत बेनिफिट भी हुआ था। Okay, so overall every household move towards adopting a more sustainable cooking energy basket. अब समझ में आ गया बास्केट का मतलब क्या है। तो यहां पे अब हम आते हैं, ठीक है, improvement in regular and demand of LPGs, options for refilling finances, alternative remunerative uses for cow dung and biomass, ठीक है, ये सारे इंसेंटिव्स देने चाहिए, ये सारे ऑप्शंस होने चाहिए, एक ऑल्टरनेटिव, हर चीज़ को ऑल्टरनेटिव होना चाहिए, ठीक है। हम एक एनर्जी पे डिपेंड नहीं रह सकते, ठीक है, क्या हो, क्या पता कि वो गिर जाए, क्या पता कि वो अनअवेलेबल हो, ठीक है, तो हमें ऑल्टरनेटिव चीज़ें ढूंढनी चाहिए। डिमांड सप्लाई ऑप्शन होना चाहिए रीफिलिंग का, काउ डंग वाला प्रोसेस है, EnergyBasket को हम यूज़ कर सकते हैं। ये जो देख रहे हैं ये सेल्फ हेल्प ग्रुप है चेन्नई का, ये जो महिलाएं हैं ये सेल्फ हेल्प ग्रुप का पार्ट हैं। ये सब दिया देख रहे हैं आप, ये दिया काउ डंग से बना हुआ है, ठीक है। तो किसी एक चीज़ पे लोग डिपेंड नहीं है, ये लोग ऑल्टरनेटिव चीज़, बहुत सारी चीज़ों पे डिपेंड है, ठीक है। इसी वजह से जो एक massive boost to women's income through national rural livelihood mission and all have great potential to nudge women to choosing a great society, ठीक है। इस वजह से एक एम्पावरमेंट की भी एक फैसिलिटी जनरेट होती है। Not in fact here, her state भी, इनफैक्ट केरला में वुमेन एम्पावरमेंट में कमी देखी गई, स्पेशली इन रूरल एरियाज में, और भी जितने लोग हैं ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड उनमें भी एक एम्पावरमेंट की इंक्रीज उसमें देखा गया है, ठीक है। सो I think आज के Editorial यहीं समाप्त किया जाता है। इसमें एक इम्पॉर्टेंट MCQ था, प्लीज़ आप उसको सॉल्व करके बताइएगा। ये उज्ज्वला स्कीम से ही रिलेटेड है, ये I think Prelims में आ चुका है, शायद आ चुका है। इसको कमेंट करके बताइएगा कि क्या है मामला, ठीक है। सो उम्मीद है आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। बहुत डिटेल आज का एनालिसिस है, बहुत बढ़िया आज का आर्टिकल था। सो मिलते हैं कल के Editorial एंड ओपन एनालिसिस में।
पूछे गए क्वेश्चंस को प्लीज़ कमेंट करके बताइए, समझाइए, ठीक है। इससे आपकी प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट होगी, कंसिस्टेंसी इंपॉर्टेंट होगी। जब तक कंसिस्टेंसी नहीं होगी दोस्तों, सक्सेस मिलना बहुत मुश्किल है, ठीक है। Thank you so much for staying with us, keep watching, do not forget to like, subscribe and share, press the bell icon. मिलते हैं कल, जय हिंद।